नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं हेडलाइंस New Bharat. इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आज दिन भर आपको मीडिया में ये खबर पढ़ने को मिली है कि रिजर्व बैंक ने इंग्लैंड के बैंक में जमा अपना 100 टन सोना वापस मंगा लिया है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर इतनी भारी मात्रा में सोना देश में मंगाने का क्या कारण हो सकता है। आपको याद होगा कि आज से करीब 33 साल पहले जब मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे तब भारत से 47 टन सोना देश के बाहर ले जाकर बेच दिया गया था। ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल बार बार उठ रहा है कि आखिर इस बार आरबीआई ने इतनी बड़ी मात्रा में सोना क्यों मंगवाया है। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर रिजर्व बैंक देश का सोना बाहर क्यों रखता है। आपको बताते चले इसकी दो बड़ी वजह है। पहली तो यह कि हर साल आरबीआई भारी मात्रा में Gold खरीदता है। जाहिर है कि यह सोना विदेश से खरीदा जाता है और ग्लोबल लेवल पर सोने का सबसे बड़ा एक्सचेंज मार्केट भी इंग्लैंड में ही है। लिहाजा आरबीआई उसी एक्सचेंज से Gold खरीद कर इंग्लैंड के ही बैंक में जमा करा देता है। इससे सोने की लॉजिस्टिक कॉस्ट बच जाती है। दूसरा बड़ा कारण यह कि बैंक ऑफ इंग्लैंड सैकड़ों सालों से सोने की हिफाजत करता आ रहा है और उसे इस मामले में काफ़ी अनुभव है। इस बैंक को दुनिया का सबसे सुरक्षित बैंक माना जाता है। बात यह है कि साल 1991 की जब केंद्र में चंद्रशेखर की सरकार थी तब देश की बैलेंस शीट काफ़ी गड़बड़ा गई थी। आरबीआई के पास आयात बिल जमा करने के लिए भी पैसे नहीं थे। इस कमी को पूरा करने के लिए आरबीआई को 46.91 टन सोना बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास गिरवी रखना पड़ा था। इस सोने से तब 40 करोड़ डॉलर की रकम इंग्लैंड और जापान से लेनी पड़ी थी। उस समय मनमोहन सिंह देश के वित्त मंत्री थे। 20 साल बाद समय ने एक बार फिर सोने और मनमोहन सिंह की कहानी फिर से दोहराई है। इस बार मामला पूरी तरह पलटा नजर आया। ये बात साल 2009 में तब केंद्र में यूपीए की सरकार थी और मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे। उन्होंने देश की संपत्तियों को डाइवर्सिफाई करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से 200 टन सोना खरीद लिया। इसके लिए आरबीआई को 6.7 अरब डॉलर खर्च करने पड़े थे। इसके बाद से रिजर्व बैंक लगातार सोने की खरीद कर रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रिजर्व बैंक ने इतनी बड़ी मात्रा में सोना इसलिए भारत वापस अपने वॉल्ट में मंगाया क्योंकि बैंक ऑफ इंग्लैंड इस Gold की सुरक्षा के लिए आरबीआई से मोटा पैसा खर्च करता है। विदेशी बैंक में सोने को रखने की लागत काफ़ी ज़्यादा हो रही है। इस लागत को बचाने के लिए ही रिजर्व बैंक ने 100 टन सोना इंग्लैंड से भारत वापस मंगाने का फैसला किया है। लगातार खबरों पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Bureau report, the headlines New Bharat.